अब DNA replication के लिए कौनकों इंजाइम काम करते हैं यह बहुत ही complicated process है अब बहुत सरे enigm में आवस्तक होते हैं जासे पहला DNA dependent DNA polymerase यह enzyme DNA का जो template होता है उसे Dioxyd nucleotide में polymerization करता है इस में एक सेकंड में लगवक एक सेकंड में 2,000 base pair का polymerization होता है प्रोकरियोड समय तीन प्रकार की यह इंटाइब होते हैं पहला DNA polymerase-1, DNA polymerase-2, DNA polymerase-3 यह तिन प्रकार्ट होते हैं लेकिन यो केरियर से में यह फाइफ प्रकार्ट होते हैं बहुत ही इफिशेंट होते हैं और बहुत जादे कटलाइज करते हैं जैसे कि लार्फ नंबर उन्कलिऊ टाइड बहुती कम समय में हाइली एकृ étaq के शाद होता है उसके कारण होता सो यह जो इंजाइम इजने हैं यह मिश्टेक को मिश्मेच को करने के लिए भी होते हैं जो मिसमेश करता है उसको हटा देता है और यह जो मेकेनिजम में हुआ अकल आता है पूफ रिडिक्ट इकोलाई में लगबग 4.6 x 10 to the power 6 बेस पेर इसके DNA में होते हैं और इसके रेप्लिकेशन में 18 मिनट्स लगते हैं JASON दूरा इंडें है गेस यह डिन य स्ट्रेंट को अन्वाइंट करता है रवह रड एप्लिकेशन और रडेप्लिकेशन और बनाता है यह पर रडेप्लिकेशन फॉर्क सम् बदाता हैम Γिए अन्वाइन आनियंडिंग दिन आ लोता है उसमें ज्के जिसके कारण डिन एस्ट्र यार धीने के टुक्रे होते हैं उनको जुएंग करने के लिए होते हैं यह फोस्फो डाइस्टर ओगा हम डाइस्टर बना करके इसको कंप्लीट करता है यह सिंगल स्ट्रेंद जो डिने सिंगल था उसको है आधा है जैसे कि हम यहाँ पर देखते हैं इसा प्रोसेस में जो एक हेलीकेज इंजाइम यह जो स्ट्रेंट्स है डीएन का इस डीएने इस ट्रेंट्स को अन्वाइन करता है और करने के बाद हाला कि यह प्रोसेस में बहुत ज्यादे इनर्जी क्या रो सकता होती है इसलिए इसमें इंजाइम है कि मैंने सवस्ट्रेट है डी ऑक्सी राइबो नुकलेवाइब करता है आध दूसरा इसके जो क्ले ने लाइब को कितलाइज करता है लेकिए लिए यह इसीलिए यह जो टेंपलेट है हम उसमें पोलेटिकी 3डेश्ट टू-5डेश्ट तो तो यहां पर यह फाइब टा फोता है यह थि यहां पर 3-5-5-5-3-2 यह दो इस्ट्रेंड का एंटी परलल से तो यहां पर यह जो पुलेटिकी होता है इसे हम कंतीनुवस सिंथेशिस नहिका है और इस तरह से यह जो प्लाराइजेशन होता है इसे कंटिनुवस काते हैं और इसे इस स्ट्रेंज को काते हैं लेकिन फाइव दाइस त्री डाइस स्ट्रेंज जो हैं यहां पर इसे इसे कंटिनुवस काते हैं इसमें यह फ्रेग्मेंट बनते हैं और इसे हम कहते हैं जो बाद में इंजायम लाइगे इसके द्वारा यह क्या हो जाता है तो ज्वाइन करके इस बनाता है यहां पर यह इनिशेट होता है DNA dependent DNA polymerase के द्वारा DNA का polymerization कहीं से भी किसी तरह से नहीं हो जाता है इसके लिए के इसी से पॉइंट होता है जहां पर इसन पॉइंट पर एक आर ने आ करके इस तरह से यह तरह से होता है और अन्तिमस्वात हो जाता है